हाई एवरीबड़ी एक बहुत बहुत जरूरी अपडेट है प्लीज इस वीडियो को पूरा देखिएगा मानिश प्रातिम गोहिन जी ने जो है अभी डीसेंटली एक ट्वीट डाला है और उस ट्वीट में उन्होंने बताया है कि बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने CSAS में रेजिस्ट्रेशन तो कर लिया है लेकिन उन लोगों ने जो डॉक्यूमेंस है उनको सेल्फ अटेस्ट नहीं किया है बच्चावारी सेल्फ अटेस्ट कैसे करना होता है डॉक्यूमेंस के ओपर जो है आपको सिगनिचर्स करने होते हैं उसको हम लोग सेल्फ अटेस्ट कहत और बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हों उसको self-attest नहीं किया है तो अगर आपको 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 अपने documents को self-attest नहीं किया है तो उन्होंने एक email ID बताई है जिस पे आप उन documents को भेजेंगे और फिर तो आप लोग जो है उस documents को self-attest और scan करने के बाद आप लोग जो है उसको at admission.du.ac.in ये उन्होंने एक email ID बताई है उस email ID पे आपको mail करने है और साथ-साथ आपको पहचाने की कैसे की कौन हो आप तो आपको जो है साथ में आपका application number डालना है very important प्लीज मेरी बात को ध्यान से सुनना अगर मान लीजे कि आप general category से हैं तो general category वाले बच्चों को क्या क अगर कोई भी certificate अगर जमा करें है और आपने उसको self-attest नहीं किया तो आप मैं तो आपको काऊंगी सारे certificates को दुबारा भेज डालो अगर आप लोग उन्हें self-attest नहीं किये और उन documents में आप अपने signatures उस copy को scan कीजेगा और साथ ही साथ उसको ug.admissions.du.ac.in email ID पे सेंड कीज आप